सभी का स्वागत है। हमारे साथ हैं इस वक्त अभय दुबे जी, Congress प्रवक्ता, आपका स्वागत है हमारे मंच।
धन्यवाद जी।
आ, क्या वजह है कि Congress इस राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का जो कार्यक्रम है उसे राहुल गांधी, वीएचपी और आरएसएस समेत bjp का एक बड़ा इवेंट बना रहे हैं, जिसे लेकर पूरे राम भक्त इतने उत्साहित हैं, वो बड़ा इवेंट कैसे हो सकता है?
हमारा कोई राग द्वेष नहीं है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम में समूचा देश आस्था रखता है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम को धर्म की, जाति की, प्रांत की हदों में बाँध कर नहीं देखा जा सकता, वो तो व्यापक हैं। हमने नहीं ठुकराया। भारतीय जनता पार्टी ने सनातन धर्म को ठुकरा दिया। भारतीय जनता पार्टी ने जो शास्त्रोक्त विधि विधान से भगवान की प्राण प्रतिष्ठा करनी थी उसको ठुकरा दिया। तो शंकराचार्यों के प्रशस्त मार्ग पर अगर हम चलना चाहते हैं तो वो सही रास्ता तो वही है जो शंकराचार्यों ने दिखाया है। हमारा आग्रह इतना है कि प्रधानमंत्री जी, आप अगर मंदिर के, हमारी मान्यता है सनातन धर्म में, हम कहते हैं कि शिखर दर्शन कर लिए यानी प्रभु के दर्शन कर लिए, ऐसा क्यों? क्योंकि जो मूर्ति स्थापित की जाती है वो मंदिर की आत्मा है, उस मंदिर का जो निर्माण है वो उसका शरीर है और उसका शिखर उनका शीश होता है। तो बगैर शीश के, बगैर शिखर के कैसे भगवान मूर्तिमंत होकर बैठ सकते हैं? यही प्रार्थना हमने प्रधानमंत्री जी से की है। कोई राग द्वेष नहीं है। शंकराचार्यों की शरण में चले जाइए। महात्मा गांधी कहते थे कि राजनीति धर्म की अनुचरी है, धर्म के बगैर राजनीति निष्प्राण है। और आज जो द्वंद्व है वो सत्ताचार्यों और धर्माचार्यों के बीच में है। आचार्य कौन? तो जिसने प्रस्थानत्रयी पर भाष्य किया हो, जिसने ब्रह्मसूत्र पर, श्रीमद् भगवत पर, वेदांत पर भाष्य किया, वो धर्माचार्य, उनको पदवी दी जाती थी। और जो मोदी का मंत्र पढ़े वो सत्ताचार्य।
लेकिन राम से तो कोई गुरेज नहीं है ना, तो राम की प्राण प्रतिष्ठा, रामलला के प्राण प्रतिष्ठा से इस कार्यक्रम से गुरेज क्यों?
यही तो शंकराचार्य जी ने कहा कि प्राण प्रतिष्ठित कैसे करेंगे जब शरीर नहीं है, उनका आ, मुख नहीं है, तो कैसे प्राण प्रतिष्ठित करेंगे? इतना ही आग्रह हमारा भी है। देखिए, सनातन धर्म के प्रशस्त मार्ग पर चलने में भारतीय जनता पार्टी को, प्रधानमंत्री जी को दिक्कत क्या है? चूंकि 24 का चुनाव है, इसलिए चाहते हैं कि अर्धनिर्मित मंदिर में वो प्राण प्रतिष्ठा कर लें।
24 के चुनाव की आप लोगों ने बात की, इंडिया alliance bjp के सामने एक बड़ी चुनौती खड़ा करने की कोशिश आप लोग पुरजोर कर रहे हैं, लेकिन सफलता मिलती उसमें नहीं दिख रही है, क्योंकि आ, आपके alliance में जितनी पार्टियां और जितने बड़े नेता हैं, मनमुटाव उनमें ही दिख रहा है। akhileshyadav खुलकर बोलते हैं, नीतीश कुमार जो हैं वो भी खुश हैं, ऐसा कतई नहीं दिखता। ममता बनर्जी बोलती है मीटिंग कब है, मुझे तो न्योता ही नहीं मिला। और akhilesh yadav जिस तरीके से राहुल गांधी को लेकर बयानबाजी करते रहे हैं, उससे तो जग जाहिर है कि alliance बड़ा मुश्किल है।
जिनके पास मन होगा, प्रण प्राण होंगे, वहीं तो विभिन्न मंतव्य होंगे। भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में कहां विभिन्न मंतव्य है? कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा। प्रधानमंत्री जी ने कुनबा जोड़ा। अड़तीस दल में से 25 दल ऐसे हैं जिनका एक भी सांसद नहीं है। नौ दल तो ऐसे जिन्होंने लोकसभा का चुनाव ही नहीं लड़ा। तो प्रधानमंत्री जी ने इकट्ठा कर लिया क्योंकि भयाक्रांत हैं वो। जिस प्रकार एक इंडिया गठबंधन दल एक साथ आया है और बहुत गंभीरता से सीट शेयरिंग पर हमारी बात चल रही है। 2004 में भी यही कहा जाता था।
नेतृत्व किसके किसके हाथ होगा?
नेतृत्व होगा इस देश के किसानों के साथ जिनकी आमदनी, किसानों के पास जिनकी आमदनी प्रधानमंत्री ने सत्ताईस रुपए कर दी प्रतिदिन। नेतृत्व होगा उन युवाओं के पास जिनको बेरोजगारी की आग में झोंक दिया। नेतृत्व करेगी वो महिलाएं जो महंगाई के भीषणतम आग में झोंक दी गई है। तो ये सामूहिक नेतृत्व में राहुल गांधी आस्था रखते हैं और आत्मकेंद्रित व्यवस्था का वो विरोध करते हैं।
राहुल गांधी हो सकते हैं चेहरा इस नेतृत्व का?
मैंने कहा समूचे 140 करोड़ देश के नागरिक चेहरा होने चाहिए प्रजातंत्री व्यवस्था में। ये आत्ममुग्धता, आत्मकेंद्रित
लेकिन प्रधानमंत्री तो किसी एक को बनना होगा ना।
वो बहुत अच्छा सवाल किया। भारत के संविधान ने यह प्रावधान किया। संविधान निर्माता बाबा साहब अंबेडकर को पता था कि आप ये सवाल पूछेंगी, इसलिए उन्होंने 1950 में जब भारत का संविधान आया तो इस बात का निराकरण किया कि चुने हुए प्रतिनिधि इस बात का निर्धारण करेंगे कि उनका मुखिया कौन होगा, प्रधानमंत्री कौन होगा।
सीट शेयरिंग पर बात नहीं बन पा रही जिस तरीके से, खासतौर पर उत्तर प्रदेश का जिक्र मैं इसलिए करूंगी क्योंकि akhilesh yadav मुखर तरीके से बोलते रहे हैं और राहुल गांधी हमेशा उनके निशाने पर रहे हैं। सीट शेयरिंग पर क्या कोई मंथन हुआ है खासतौर पर उत्तर प्रदेश में, क्योंकि 80 सीटें हैं और bjp दावा कर चुकी है कि 80 में से 80 सीटें इस बार उनके पास होंगी।
देखिए, बहुत गंभीरता से सभी राजनीतिक दलों से चर्चा चल रही है। आज मैं आंतरिक बैठकों की बात यहाँ टेलीविजन पर नहीं कर सकता, लेकिन मैं पूरी तरह से हम लोग आश्वस्त हैं कि उत्तर प्रदेश में, पंजाब में, महाराष्ट्र में, बिहार में, वेस्ट बंगाल में सब जगह समझौता होगा। लेकिन फिर भी 2004 में भी यह प्रश्न किया जाता था। 2004 में samajwadiparty, बहुजन समाज पार्टी उत्तर प्रदेश में साथ में नहीं आए थे। लेफ्ट फ्रंट की सरकारें थी केरला में, वेस्ट बंगाल में और त्रिपुरा में, वहां पर गठबंधन नहीं हुआ था। उन्होंने हमसे आंध्रा में गठबंधन किया था, लेकिन पोस्टपोल अलायंस हुआ और 335 सीटों के साथ हम आए। तो एक स्ट्रेटेजिक अलायंस होगा, एक सीधा सीट शेयरिंग होगी और एक पोस्टपोल अलायंस होगा। तो हम बहुत दृढ़ इच्छा के साथ, बड़े हृदय के साथ राहुल गांधी जी, मल्लिकार्जुन खड़गे जी, सोनिया जी सब काम कर रहे हैं। हमने बड़ा हृदय रखा है, सबको साथ लेने की हर संभव कोशिश कर रहे हैं।
लेकिन जो विधानसभा चुनाव के नतीजे आए हैं वो तो कुछ और बयां कर रहे हैं।
2004 में भी यही नतीजे, इससे गंभीर नतीजे आए थे। तीनों प्रांत हम बुरी तरह आ रहे थे।
मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान इससे बुरी तरह परास्त हुए थे, मगर फिर भी केंद्र में सरकार बनाई। तो हम इस बात से बिल्कुल चिंतित नहीं है। दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ इंडिया गठबंधन का दल लड़ रहा है। भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम राम हमारा मार्ग प्रशस्त कर रहे हैं। तो ये जो दम्भी और सत्ता के अहंकार में लोग हैं, इनका, इनकी, इनका दंभ का नाश भी वैसे ही होगा जैसे मर्यादा पुरुषोत्तम राम ने रावण की लंका का को और उसके, उसकी सत्ता को का ध्वंस किया था।
चलते चलते आखिरी सवाल मेरा आपसे ये है कि कुछ वक्त पहले अभी सुब्रत पाठक आए थे, आ, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि कोई चुनौती ही नहीं है bjp के सामने।
यही अहंकार रावण को था, वो भी यही कहता था। अभी कर्नाटका में दिखा दिया ना हमने इनको।
लेकिन बाकी, बाकी तीन राज्य उनमें भी तो हश्र जो हुआ वो देखा।
ये भारतीय जनता पार्टी को जानना चाहिए, कर्नाटक में हमने नहीं, बजरंगबली जी ने परास्त किया है।
और बाकी तीन राज्यों में?
और तीन राज्यों, मैंने कहा कि 2004 में ऐसे परिणाम आए थे, हमको लगता है कि वही प्रतिकृति बिल्कुल वही प्रतिबिंबित हो रहा है जो 2004 में हुआ था। भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह इन चुनाव में, हम नहीं, देश की जनता इनको हराने वाली है। और जब रामलला आएंगे, जैसा हम सब ने कहा है, हम तो चाहते हैं दिव्य और भव्य मंदिर वहां की स्थापना हो, तो हम पूछना चाहते हैं, क्या शंकर का अपमान करके रामलला को पूजा, शंकराचार्य स्वयं शंकर भगवान माने जाते हैं, क्या रामलला आएंगे तो उनको क्या बताएंगे? बेटियों की लाज लूटी सत्ता की सरपरस्ती में, किसानों को रोंदा गया, किसानों की आमदनी सत्ताईस रुपए और धन्ना सेठ की सोलह सौ रुपए, ये बताएंगे?
लेकिन उससे पहले तो आप लोगों को बताना होगा कि सीट शेयरिंग पर कितनी बात बनी है, कहां तक पहुंची है और नेतृत्व का चेहरा क्या होगा।
बात निकली है तो दूर तक लग जाएगी, ध्यान रखिएगा आप। और अच्छे परिणामों के साथ हम एक अच्छी सरकार देंगे। जैसे पिछले दस वर्षों में हमने अधिकार संपन्न भारत का निर्माण किया था, जैसे पंद्रह करोड़ देश के किसानों को उनकी जमीन का अधिकार दिया, दस करोड़ आदिवासियों को उनके जल जंगल जमीन का अधिकार दिया, जैसे चौदह करोड़ काम चाहने वालों को मनरेगा का अधिकार दिया, करोड़ों बच्चों को शिक्षा का अधिकार दिया, पारदर्शिता के लिए सूचना का अधिकार दिया। अधिकार संपन्न भारत दो का निर्माण हम करेंगे दो हज़ार चौबीस के बाद।
हमसे बातचीत करने के लिए, यहाँ आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।